हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही Stylish Neck Design जिसे हम फ्रिल के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी फ्रिल रेडी करेंगे। तो फ्रिल के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है, लगभग ढाई इंच चौड़ा है और लंबा मैंने लगभग दो मीटर के करीब लिया है, क्योंकि जब ये फ्रिल रेडी होती है तो बहुत ही कम रह जाती है। तो ऐसे हमने इस फैब्रिक को डबल फोल्ड करके यहाँ पे एक रफ स्टिच कर लेनी है ताकि ये खुले ना जब हम फ्रिल को रेडी करें। तो ऐसे मैंने सारे कपड़े के ऊपर ये सिलाई लगा ली है। अब हम इससे फ्रिल रेडी करेंगे। तो फ्रिल की प्लेट हम इस तरीके से डालेंगे। मैं आधे आधे इंच की डाल रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी डाल सकते हो। तो ऐसे आपने इक्वल गैप पे फ्रिल्स बनाते जाना है। बाद में जब हम इसको प्रेस करेंगे तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी इसमें। तो ये देखिए, ऐसे हमारी ये फ्रिल रेडी हो गई है और मैंने इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। तो चलिए अब हम इसको अपनी कुर्ती पे स्टिच करते हैं। कुर्ती पे स्टिच करने से पहले अगर आपके पास इंटरलॉक मशीन है तो आप इसको यहाँ से इंटरलॉक कर लीजिए। तो फ्रिल को कुर्ती पे स्टिच करने से पहले कुर्ती पे हम नेक कट कर लेते हैं। तो ये जो फ्रिल आनी है कुर्ती पे वो कॉलर की तरह आएगी, इसलिए हम इसको कॉलर की शेप में ही कट करेंगे। तो ऐसे यहाँ से पहले नेक की चौड़ाई ले लेते हैं हम। मैं यहाँ से तीन इंच ले रही हूँ नेक की चौड़ाई, इस तरीके से तीन इंच को आप सीधा सीधा मार्क कर लीजिए। तो ऊपर से हमें इसकी लेंथ भी लेनी है। ऊपर से मैं यहाँ पे साढ़े तेरह इंच ले रही हूँ लेंथ। आप अपने अकॉर्डिंग जितनी भी गहराई रखना चाहते हो उतनी ले सकते हैं, क्योंकि ये नेक के नीचे कट आएगा। और अब हमने यहाँ पे नेक ड्रॉ करना है और यहाँ पे कट ड्रॉ करना है। कट के लिए बिल्कुल हम कुछ भी मार्जिन नहीं लेंगे, ऐसे टोटल हमें एक पैर का मार्जिन लेना है। तो आप उतनी सी मार्किंग कर लीजिए यहां तक, टोटल एक पैर की, ये देखिए। और अब हम ऊपर से नेक ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम वी नेक ड्रॉ करेंगे, राउंड में वी। ये देखिए मैंने हल्का सा राउंड में वी लिया है और साथ में नीचे तक कट है साढ़े तेरह इंच तक। और अब हम इसको कट कर देंगे। तो ये हमारी फ्रंट साइड थी, तो इसकी कटिंग हमारी नेक की हो चुकी है। अब हमने बैक नेक की भी थोड़ी सी कटिंग करनी है। तो अब हम बैक को इस तरीके से नीचे सेट करते हुए रख लेंगे। तो फ्रंट को इसके ऊपर ऐसे ही सेट करके रख लेंगे इस तरीके से, और यहाँ से बैक नेक की भी हल्की सी कटिंग कर देंगे। ज्यादा नहीं करनी है, आधे इंच की ही हमें कटिंग करनी है ऐसे। तो अब हम इसको भी अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर देंगे।
और अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें शोल्डर अटैच करने हैं, उसके बाद हमारी ये फ्रिल स्टिच होगी इसके ऊपर। तो सबसे पहले हम शोल्डर्स को इक्वल रखते हुए ऐसे स्टिच कर लेंगे। तो दूसरे वाले को भी ऐसे ही हम स्टिच कर लेंगे। तो शोल्डर ऐसे स्टिच हो चुके हैं। अब हम कुर्ती को सीधा कर लेंगे और इसको ऐसे उल्टा करके रख लेंगे हम मशीन के ऊपर। सीधी साइड है कुर्ती की, ये ध्यान में रखें। तो अब हमें फ्रिल को स्टिच करना है। फ्रिल को ऐसे हम कट के ऊपर रखेंगे इस तरीके से एक साइड पे। फ्रिल के दोनों साइड ही सीधे, आप कोई भी साइड ऐसे रख सकते हो। तो यहाँ पे आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमारा शोल्डर आ गया है। शोल्डर तक हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है और यहाँ से हम घुमा लेंगे फ्रिल को बैक नेक की तरफ और बैक नेक पे भी ऐसे ही आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे हम इस तरीके से। ये फ्रिल आसानी से घूम जाती है। ये देखिए, यहाँ से भी हमने ऐसे ही घुमा लेनी है और नीचे तक सिलाई लगा लेनी है। तो नीचे से हम एक्स्ट्रा फ्रिल को कट कर देंगे, थोड़ी ज़्यादा ही लेंगे फोल्ड करने के लिए फ्रिल। तो ऐसे हमारी ये फ्रिल सारी स्टिच हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, फ्रिल को ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करना है और यहाँ पे किनारी की सिलाई लगा देनी है। तो चलिए यहाँ से किनारी की सिलाई लगा लेते हैं। तो बैक नेक पे भी ऐसे ही हमने किनारी की सिलाई लगानी है। तो ऐसे नीचे तक हम किनारी की सिलाई लगा लेंगे। नीचे से जो एक्स्ट्रा फ्रिल है उसको ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और यहाँ तक बिल्कुल किनारी की सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ नीचे से भी इसको सेट करते हुए फ्रिल को ऐसे यहाँ पे भी आप सिलाई लगा लें। तो किनारी की सिलाई लगने के बाद हमारी ये फ्रिल ऐसे आ जाएगी। अब हमने क्या करना है, ये फ्रिल को ऐसे ऊपर की तरफ हम सेट करके रखेंगे और यहाँ पे किनारी की सिलाई लगा देंगे। ये ध्यान में रखें, आपकी सिलाई लगते हुए ये नीचे वाली फ्रिल पे सिलाई आनी चाहिए ताकि ये कट भी बंद हो जाए और फ्रिल भी हमारी अच्छे से आ जाए। तो स्टिच होने के बाद ये ऐसे आ जाएगी। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना हमारा ये neck design. तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.